दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्त उपस्थित हूँ आज एक और नई जानकारी लेकर के जी हाँ आज कल मैक्सिमम लोग इंडिया में या कहीं भी बाहर भी चले जाएं लेकिन हम अपने देश की बात करेंगे खास करगे क्योंकि प्रोब्लेम हमें है तो हमें ही जानना होगा हमारी सुबह की शुरुवात होती है मैक्सिमम लोगों की चाय से जी हाँ और बहुत सारे लोगों को तो ऐसी आदत लग चुकी है कि उनको बेड़ती चाहिए जब तक वो बेड़ पे लेटे हुए हैं जगेंगे तो चाय के साथ ही जगेंगे वरना उनके सर में दर्द होने लगता है या फिर उनको प्रोब्लेम होने लग जाती है वो उनके नीद ने खुल पाती है ऐसे excuses होते हैं लेकिन actual में यह excuse नहीं होता है जब आप चाय पीते हैं तो उसमें कुछ एक ऐसे पदार्थ होते ही है जो आपको addicted कर देते हैं यानि कि आपको लट लग जाती है चाय पीने की क्योंकि उसमें caffeine, nicotine, tannin ऐसे कई रासायनिक्तत तो मौझूद हैं जो कि आपको एक नशे की तरह यानि कि लट की तरह इसको पीने के आदी बना देते हैं कहेंगे आपकी तो चाय पीते ही है तो इसमें बुराई क्या है चाय पीना चीए लेकिन नहीं चाय आपके शरीर को फायदे की जगह नुकसान ही पहुँचाता है क्योंकि वैसे ही मानो बॉडी में खास करके पीट में गैस बनता रहता है एकिदी बनती रहती है यह एकिदी जब लट में पहुच जाती है ज्यादा बन करके फिर आपको असी तरह की बिमारियां पैदा होती है अनिसका नेक बिमारियों होती है जैसे की ब्रेंग हैमृच हार्ट अटैक का काना हाट का सही काम ना करना ब्लोड से स्टी बीमारिया हो नहीं इसे इसे के इं सब्सक्राइब करती है यंद्य कि ये लुगों को लग जाती है क्योंकि चलो Vi rushed इस टाइम आप पीते हैं उस टाइम थोड़ा सा आपको अलगता है कि हमने हमें ताजगी आ गई फ्रेशने सा गई लेकिन ऐसा एक्चुल में होता नहीं है आपके लिए लोंग टाइम के लिए ये बहुत ही नुकसान दायक होता है कभी रात में अकस्मात 6 महने साल में जगना पढ़ गया बात अलग होती है कि आपने पी दिया लेकिन हम तो आधी हो चुके हैं सुबह की शुरुआत होगी तो सबसे भुरी चीज़ चाय से अब अगर व्योहारिक रूप में हम लें तो भी ये नुकसान देया है सबसे पहले तो हमने स्वास्थिक एक्वर्ण बताया क कि आपको क्या नुकसान हो सकते हैं जीहां इसकी वजह से आपको पसी तरह की विमारिया हो सकती हैं अब सामाजिक रूप से देखते हैं कि हमें कैसे खोकला करता है चाय जितनी भी चाय की आप टॉप लेवल की कंपनीज देखेंगे इंडिया में जो ब्रांड बीक रहे हैं वो मैक्सिमम विदेशी कंपनियों के हैं और लगभग हर घर में आपको चाय मिल जाएगी हम खुद तो पीते ही हैं हमारे घर को याता भी है महमान आता है तो हम को भी हम बीमार कर रहे हैं चाय की सहाथा से इसके अलावा जब आप चाय को खरीदते हैं तो वो पैसा किसको जाता है विदेशी कंपनियों को उसका फाइदा किसको होता है विदेशी कंपनियों को विकास किस राश्टर का होगा जहां वो पैसा जाएगा क्योंकि टेक्स व बाहर जा रहे? क्योंह tutti, बहुत अच्छी चीज़ होती तब तो चलो पैसा देखे भी लेना है, लेकिन बीमारी को पैसा देखे तें खरीदना यदि खाहं का कुछ ही? तो जरूरी हो जाता है कि हम अपने स्वादेशी चीजों का उपयोग करें कहेंगे जी हमें चाई पीने की तो आदत लग गई है लत हो गई है जैसा कि हमने बताया कि हाँ इसमें होते हैं ऐसे तक तो जो आपको एडिक्टेट कर देंगे आपको नशे की तरह इसकी लत लग जाएगी चाई पीने की तो क्या पीएं उसकी जगा कैसे छोड़ें इसादत को उसकी जगा आपके ओल दूद पी लीजिए दूद से चाई बनाते हैं आप दूद को बा लिए दूद पीजे इससे कहेंगे फाइदा क्या होगा मुझे आप दूद पीएंगे तो आपके शरीर के लिए वोश्टिक्ता से भरा हुआ होता है दूद दूद अपने आप में एक संपून आहार होता है किवल दूद पीते हैं इसके साथ कुछ भी नहीं खाते हैं तो भी आप जिन्दा रह सकते हैं तो दूद पीजिए चाई की क्या ज़रूरत है कि कहेंगे वो स्वाद नहीं आता है तो दूद में इलाइची डाल दीजीर सुपाच्ची event ग BBC या फिर दाल्चीनी डाल दीजे या तुल सी कि पत्तियां डाल दीजीर है आपके लिए अग्येमें वेधा दूद कहां मिलेगा आपके राष्टर का होग और है इससे फायदा होगा कि हम जीव जन्तूओं को भी पालेंगे किसान हमारे किसानों को भी कुछ फायदा होगा हमारे राश्टर के लोगों को फायदा होगा हमें भी फायदा होगा हम कई पίο, फीर हम प्यें चाय, चाय और भी हम आपको बताते हैं, maximum घरों में पिया जाता है, तो लगभग आप देखेंगे, तो हमारे राश्टर से 100 करोण रूपिया, हर साल के बल्ड चाय पी जाता है, खर्च होता है, ये अगर हमारे राश्टर में रहें, तो हमारे राश्टर के लोगों कभी कास होगा चलो आपको लग रहा है कि नहीं मुझे चाय की जगत चाय जैसा ही कुछ पीना है चाय ही पीना है तो आप गुड़ पानी को बहुत ज्यादा बॉइल कर लीजिए उबाल लीजिए उसमें गुड़ डाल लीजिए उसमें तुलसी की पत्ति डाल दीजि आपके शरीर के लिए फायदे मंद भी होगा और आपको ताज़गी भी आ जाएगी उससे कम भी करना चाहते हैं तो चलो पानी गरम करके पी लीजे के वल नहीं कर पाते हैं हो सकता है कि इतना कौन ताम जहम करेगा तो पानी गरम करके पी लीजे ये आपके लिए फायदे मन्द होगा क्योंकि आपके बोडी से जब आप घर्म पानी पीते हैं तो जितनी भी गंदगी या इसडिटी है इन चीजों को शरीर से मुतर के मार्ग से बाहर निकाल देता है शरीर के गंदगी को घर्म पानी पीने के बाद आपको पसीने भी आएंगे तो उस धंग से भी आपके शरीर से गंदगी बाहर निकल जाती है फिर आप स्वस्त रहेंगे इसलिए चाय का सिवन ना करें तो ज़्यादा बहतर होगा इसका उधारन भी आप देखते होंगे कि हम मनुष्य ही सबसे ज़्यादा बिमार होते हैं क्योंकि हम चाय पीते हैं किवल चाय नहीं वज़ा है लेकिन चाय भी एक वज़ा है आप देख लिए हमसे कम बिमार परते हैं जिव, जंदू, चिनिया, पंच्छी ये सारे कम बिमार परते हैं और ये सभी में से कोई भी चाय नहीं पीते हैं, आपको नहीं यकिन हो, तो आप उनको पिलाने की कोशिश करके देख लीजे, आपकी पेट्स जो भी होंगे, आपने मा लीजे डॉगी पाल रखा होगा, कोशिश कीजे की चाय पीले वो, नहीं पीएगा, दूद पिला ये पी पान वगएर आना हो, ये कुछ भी जब भी कहा जाता था पहले जमाने में, कि बुरे संकित जब भी आते हैं, तो वहां से पंक्छियां पहले ही उड़ने लग जाते हैं, क्योंकि उनको आभास हो जाता है, इसलिए आप चाय का सिवन ना करें, तो ही बेहतर होगा, आप जादा बेनिफिसियल होगा, सुरक्षित रहें, स्वस्त रहें, यही हमारी इक्षा है, यही हम चाहते हैं, अपने चैनल के माध्यम से, हमारा यही प्रयास होता है, कि आप सभी को सही जानतारी मिल पाए, और सही भाइदे मिल पाएं, इसलिए हम बनाते हैं, वीडियो जो ह अलग-अलग लोगों के पढ़के जान करके जो सही चीजें लगती हैं कोशिश करते हैं हम आप सभी के सामने प्रस्तूत करने की ताकि आप भी उसका लाप उठा सकें ये आज का हमारा जो एपिसोड था ये कुछ अलग धंगा एपिसोड था लेकिन उमीद करते हैं कि आप पानी का सेवन जरूर करें और इसके अलावा अपने डाइट को आप आप शुरीर को स्वास्ति जो है वो सबसे बेश किमती धन है हमारे लिए अगर हम स्वस्त हैं तो दुनिया के हर एक चीज हमारे लिए खुब सुरत है अगर हमारी बोडी में कोई भी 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 घर कर जात है तो हमारे लिए दुनिया की सारी चीजें बेकार हो जाती है इसलिए सबसे पहले अपने शरीर को स्वस्त रखना जरूरी है इसके लिए आप उचित मात्रा में पानी का सेवन जरूर करें और इसके अलावा अपने डाइट को अल्वेज बैलेंस डे रखें अगर आप लगातार बहुत दिनों से क्योल मीठा मीठा खाना ही खाया है तो सुभाविक सी बात है कि जो आपको चाहिए होगा विटामिन सी चाहिए होगा वो निम्बू से मिलेगा आप क्योल मीठा खा रहे हैं कुछ एक दिनों से लगातार तो उसकी कमी तो हो ही रही है शरीर में इ या आपको स्वस्थ रहने में मदद मिल सके तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्तो पूर्ण जानकारी को ले करके